तो दोस्तों आज के इस वीडियो में करने वाला हूँ review इस LG dual inverter AC का। दोस्तों ये जो एसी है वो मैंने लास्ट ईयर परचेस किया था समर में। तो दोस्तों एक साल हो चुका है मुझे इस एसी को यूज़ करते हुए। दोस्तों इसके पहले मैं दोस्तों एलजी का ही नॉन इन्वर्टर एसी यूज़ कर रहा था। और दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या बेनिफिट हुआ मुझे ये dual inverter AC use करने से, कितना दोस्तों मेरे बिल में फ़र्क पड़ा, जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है कितना कम हुआ। मैं दोस्तों आपको प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ। मैं अपना जो लाइट बिल जो है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों इसी वीडियो में। तो दोस्तों आप वीडियो को जो है पूरा अच्छे से देख ले। और दोस्तों अगर आपको इस समर में नया एसी लेना है तो ये वीडियो जरूर से आपकी हेल्प करेगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस एसी के टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की। दोस्तों ये 1.5 टन का 5 स्टार रेटेड एसी है। और दोस्तों अभी मैं आपको इसकी जो स्पेसिफिकेशन है वो स्क्रीन पे दिखा दूंगा। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हो जो एसी का आइसर रेटिंग है वो दोस्तों 4.73 है। अब दोस्तों जब भी आप एसी लेने जाओ तो इस चीज़ को सबसे पहले कंसिडर करो कि आपके एसी का जो आइसर रेटिंग कितना है। दोस्तों इस एसी का 4.73 है। अभी दोस्तों 6 या मे बी 6 से ज़्यादा भी कोई एसी मैंने सुना है कि हिताची में कोई एसी है वो जो उसका रेटिंग जो है दोस्तों 6 या 6 के आसपास है। तो दोस्तों जितना आइसर रेटिंग ज़्यादा होगा उतनी दोस्तों आपकी जो सेविंग है वो अच्छी होगी, उतना आपका पावर कंजम्पशन है कम होगा। तो इस आइसर रेटिंग को दोस्तों ज़रूर से ध्यान रखें। दोस्तों अब आपको डिफरेंस बता देता हूँ बेसिकली नॉन इन्वर्टर और इन्वर्टर एसी के बीच में मेन डिफरेंस क्या है। दोस्तों जो नॉन इन्वर्टर एसी का जो कंप्रेसर होता है वो दोस्तों आपका या तो फुल स्पीड पे चलता है या तो वो बंद हो जाता है। उसके दो ही स्टेट होते हैं दोस्तों, सिर्फ वो या तो दोस्तों वो ऑन होता है फुल स्पीड पे यानी कि फुल पावर कंजम्पशन पे, या तो फिर आपका वो बंद हो जाता है। तो यही दो मोड पे वो दोस्तों चलता है। दोस्तों अगर मैं बात करूं इन्वर्टर एसी के कंप्रेसर की, तो दोस्तों इन्वर्टर एसी का जो कंप्रेसर है वो वेरिएबल स्पीड पे चलता है। अगर मैं दोस्तों यहाँ आपको एग्जांपल दूं, जैसे नॉन इन्वर्टर एसी में दोस्तों अगर आपने रूम टेम्परेचर जो है वो 26 पे सेट किया है सपोज, और उसके बाद अगर आपका रूम का टेम्परेचर 26 या 26 से कम जो है वो चला जाता है, तो एसी जो है आपका नॉन इन्वर्टर एसी वो कंप्रेसर को बंद कर लेगा, वो टेम्परेचर सेंस करके वो कंप्रेसर को बंद कर लेगा, जिसे हम कट ऑफ बोलते हैं। यानी दोस्तों वहां आपका जो पावर कंजम्पशन है वो ऑलमोस्ट ना के बराबर हो जाता है, वहां आपका एसी ऑलमोस्ट बंद हो जाता है, सिर्फ एसी का फैन चलता रहता है। अब दोस्तों जब मैं इन्वर्टर एसी की बात करूं तो दोस्तों इन्वर्टर एसी जो है वो स्टार्टिंग में आपका फुल स्पीड से चालू होता है। सपोज दोस्तों आपने वहां पे भी 26 टेम्परेचर सेट किया और एक, एक सर्टेन you know our के बाद या तो एक घंटे के बाद अगर रूम टेम्परेचर 26 के पे पहुंच गया तो जो इन्वर्टर एसी में कंप्रेसर की दोस्तों स्पीड है वो धीरे धीरे रिड्यूस होती है। यानी कि दोस्तों पहले अगर सपोज 100% स्पीड पे चलता था तो बाद में दोस्तों 80% पे आ जाएगा, उसके बाद 60% पे भी आ सकता है अगर कूलिंग मेंटेन है तो। तो वैसे ही तरीके से दोस्तों आपका पावर सेविंग होता है वहाँ। दोस्तों अगर मैं यहाँ आपको डिटेल में एग्जांपल दूँ थोड़ा टेक्निकली, तो आपका एसी अगर फुल स्पीड पे 1500 what consume करता है दोस्तों, 1500 वॉट यानी कि 1.5 किलो वाट, यानी कि दोस्तों 1.5 यूनिट पर आवर। अब दोस्तों वो धीरे धीरे रिड्यूस होता है। जैसे इन्वर्टर एसी कूलिंग करता है वो अपनी स्पीड जो है कंप्रेसर की वो रिड्यूस करता है। वो रिड्यूस करके दोस्तों शायद 1000 पे भी आ सकता है, शायद 700 पे भी आ सकता है, या तो 800 पे भी आ सकता है। तब आपका जो दोस्तों पावर कंजम्पशन है रिड्यूस होता है। वैसा दोस्तों नॉन इन्वर्टर एसी के केस में नहीं होता, वो दोस्तों अपनी पीक स्पीड पे ही चलता है। यानी कि अगर आपका जो स्पेसिफिकेशन शीट में लिखा हुआ है कि वो 1600 या 1700 यूनिट लेगा आपका कंप्रेसर, तो वो दोस्तों उतना ही लेगा, उससे कम नहीं लेगा। तो ये दोस्तों मेन डिफरेंस है इन्वर्टर और नॉन इन्वर्टर एसी के बीच में। अगर दोस्तों एसी के लुक की बात करूँ तो दोस्तों एसी का लुक मुझे काफ़ी अच्छा लगता है पर्सनली, ये दोस्तों सब्जेक्टिव हो सकता है। और दोस्तों इसका जो डिस्प्ले है जहाँ टेम्परेचर और सेटिंग्स होते हैं वो भी दोस्तों इन बॉडी है, तो वो भी एक अच्छा लुक देते हैं इस एसी की बॉडी को। अब दोस्तों मैं बात करूँ इसके एयर फिल्टर की, तो दोस्तों मोस्टली पहले एसी में क्या हुआ करता था कि जो फिल्टर्स होते थे वो एसी के बॉडी के अंदर आते थे, यानी आपको बॉडी जो है ऊपर से वो ओपन करनी पड़ती थी और वहाँ से फिल्टर को निकालना पड़ता था क्लीन करने के लिए। अब दोस्तों ये एसी में जो फिल्टर है वो ऊपर की साइड दिए गए हैं। अभी मैं आपको ये यहाँ दिखा देता हूँ। अभी जैसे आप देख पा रहे हो ये ऊपर की तरफ है दोस्तों। तो दोस्तों ये एसी के फिल्टर जो है आपको पीक समर्स में दोस्तों 15 से 10 दिन में एक बार दोस्तों क्लीन कर देने हैं, नहीं तो दोस्तों आपकी कूलिंग की जो एफिशिएंसी है वो कम हो जाएगी, क्योंकि दोस्तों वहाँ डस्ट बैठ जाता है। मेरे साथ भी दोस्तों ये एक्सपीरियंस हुआ था, मेरे एसी का कूलिंग काफ़ी जो है कम हो गया था। I was just about to call the LG service guy, but मुझे फिर तुरंत ही स्ट्राइक हुआ तो मैंने उसको निकाल के वहाँ से क्लीन कर दिया धो के, तो फिर कूलिंग बहुत अच्छा आने लगा। तो दोस्तों आपको भी ध्यान रखना है कि उसको पीक समर के टाइम में आप दस, 10 से 15 दिन में एक बार उसको निकाल के अच्छे से क्लीन करके लगा दो। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस एसी के फीचर्स की। तो दोस्तों ये रहा इस एसी का रिमोट। तो ये जो पहला बटन है उसका दोस्तों ऑफ जो है ये लाइट्स जो एसी के वो ऑफ करने के लिए। दोस्तों ये एसी चालू है लेकिन जो एसी के ऊपर जो डिस्प्ले है वो ऑफ हो चुकी है। मैं अगेन दोस्तों एक बार फिर से आपको प्रेस करके दिखा देता हूँ। देखो दोस्तों तो ऑन हो गई वो डिस्प्ले अभी। दोस्तों ये जो है वो फैन स्पीड एडजस्ट करने के लिए है। दोस्तों हर एक लो मीडियम हाई पे दो दो स्पीड है दोस्तों, तो टोटल 6 स्पीड का यहाँ आपको सेटअप है। तो मैं दोस्तों मीडियम पे रखता हूँ आइडियली फैन का स्पीड जो है वो। अब दोस्तों बात करते हैं ये बटन की। तो दोस्तों ये जो बटन है उसका नाम है हिमालय कूल। एलजी की साइड पे ऐसा लिखा हुआ है दोस्तों। बाकी काफ़ी लोग दोस्तों इसको हाई कूल भी बोलते हैं। अब दोस्तों इस बटन का यूज़ क्या है, जब कभी दोस्तों आपका रूम बहुत ही ज़्यादा गर्म हो चुका हो और आप इंस्टेंट कूलिंग चाहते हो, इंस्टेंट यानी दोस्तों 5-7 मिनट में अगर आपको कूलिंग चाहिए तो आप इस मोड को एक्टिवेट कर लीजिए। ये आपका जो एसी हो दोस्तों मैक्सिमम पॉसिबल स्पीड पे चालू हो जाएगा और आपको दोस्तों 5 या 10 मिनट में जो है वो कूलिंग मिल जाएगी। बाकी के जो दोस्तों ये बटन है वो आपके टेम्परेचर एडजस्टमेंट के लिए है और ये दोस्तों एसी का मोड जो है वो चेंज करने के लिए। दोस्तों अब बात करते हैं इस एसी को आपको कैसे यूज करना चाहिए to get effective cooling and effective saving. अब दोस्तों ये जो एसी है वो उन लोगों के लिए नहीं है जो एकदम पावर चिल चाहते हैं अपना रूम, जिनको आदत है 18-20 टेम्परेचर सेट करके रखने की, तो ये एसी तब दोस्तों पावर सेव नहीं करेगा। तब उस केस में आप दोस्तों एक नॉन इन्वर्टर एसी ही ले सकते हो। और दोस्तों मैं बात करूँ ऐसे टेम्परेचर लेवल की जो 18-20 दोस्तों वो पॉकेट फ्रेंडली तो नहीं होता, ऊपर से दोस्तों वो हेल्थ के लिए भी सही नहीं है। तो अगर आपको ऐसे टेम्परेचर की आदत है दोस्तों तो इस एसी को मत खरीदना, आप नॉन इन्वर्टर एसी के साथ जा सकते हैं, आपको बिल में ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों आइडियली मैं क्या करता हूँ, जब कभी भी मैं दोस्तों एसी चालू करता हूँ दोस्तों मेरा मोस्टली जो यूज़ है वो रात को होता है, like from nine thirty to early morning four और फाइव। तो ऑन एन एवरेज दोस्तों मेरा पर डे आठ घंटे का यूजेज रहता है और कभी-कभी दोपहर में भी एक आध घंटा चल जाता है। तो दोस्तों मैं क्या करता हूँ, टेम्परेचर एसी को ऑन करके जो टेम्परेचर है स्टार्टिंग की पंद्रह बीस मिनट के लिए 23 या 24 पे कर देता हूँ। तब दोस्तों एसी को मैं नॉर्मल मोड पे चलना चलने देता हूँ। और उसके बाद दोस्तों जैसे ही थोड़ा रूम कूल होता है, जैसे थोड़ा रूम ठंडा हो जाता है, मैं एसी का जो टेम्परेचर है 26 या 27 पे ले जाता हूँ एज पर my liking. और दोस्तों साथ ही में जैसे मैं 26 27 पे ले जाके मैं क्या करता हूँ दोस्तों, ये जो एसी का रिमोट है वहाँ से दोस्तों मैंने अभी आपको ये एनर्जी कंट्रोल बटन का बोला था कि मैं आपको बाद में दिखाता हूँ, तो इस एनर्जी कंट्रोल मोड को मैं जो है अनेबल कर देता हूँ to get maximum saving. Basically basically दोस्तों इसका जो यूज है वो पावर सेव करने के लिए होता है as per the condition of the room. अब दोस्तों यहाँ आपको तीन सेटिंग दिए गए हैं, जैसा कि अभी आप देख पा रहे हो मैंने ऑलरेडी जो है एनर्जी कंट्रोल एक्टिवेट करके रखा है। अभी दोस्तों ये एटी परसेंट पे है। एक दूसरा जो सेटिंग आता है वो दोस्तों सिक्सटी परसेंट पे है और एक और सेटिंग आता है दोस्तों वो जो है फोर्टी परसेंट पे होता है। और एक और जब दबाए गए बटन तो ये अपना एसी नॉर्मल मोड पे आ चुका है। अब दोस्तों यहाँ जो ये सेटिंग्स है वो आपको अपने रूम की कंडीशन के हिसाब से करनी है। अब दोस्तों यहाँ जो 80% का मीनिंग है कि आपका एसी अभी 80, 80% की एफिशिएंसी से चल रहा है, मींस वो आपके 20% सेव कर रहा है। ये मोड आप कब यूज कर सकते हो as per the L G's website कि जब आपके रूम में दोस्तों का चार पाँच से चा, चा, चार पाँच लोग हैं और वो का कोई एक्टिविटी कर रहे हैं, तब आप इस मोड को एक्टिवेट कर सकते हैं टू सेव the power. दूसरा दोस्तों एक मोड है वो है 60% पे, मीन्स दोस्तों यहाँ आपके एसी का जो एसी की जो एफिशिएंसी है वो 60% पे है, यानी आपका एसी अभी दोस्तों 60% पे चल रहा है और बाकी के रेस्ट ऑफ 40% जो है वो आपके सेव हो रहे हैं। और दोस्तों ये मोड कब आइडियल है, जब आपके रूम में दोस्तों बहुत ही कम एक्टिविटी है और सिर्फ दो तीन लोग रूम में है और कोई एक्टिविटी ज़्यादा कर नहीं रहे। और लास्ट में दोस्तों एक सबसे ज़्यादा जो फोर्टी परसेंट वाला जो मोड है दोस्तों वो कब है कि जब आप मिडनाइट में सो चुके हो, तो ये दोस्तों सबसे मैक्सिमम पावर सेव करेगा। ऑन एन एवरेज दोस्तों ये आपके सिक्सटी परसेंट जो है बिजली का बिल बचा बचाएगा। तो दोस्तों आइडियली मैं क्या करता हूँ, ट्वेंटी सिक्स रूम टेम्परेचर को सेट करके रात को मैं एनर्जी कंट्रोल को दोस्तों 60% या तो 80% पे कर देता हूँ, क्योंकि दोस्तों 40% कभी थोड़ा मुझे ज़्यादा सेविंग लग जाता है और थोड़ी बहुत कूलिंग मुझे कम लगती है, तो मैं 60 या 80 पे मोस्टली रखता हूँ। लेकिन अभी कभी रात को मैं जग जाता हूँ तो उसको मैं 40% पे भी कर देता हूँ to get the maximum benefit. So guys this is how I use my AC.
और दोस्तों आपको भी ऐसे ही यूज़ करना चाहिए to get the maximum benefit and maximum cooling. दोस्तों ये सेहत के लिए भी सही है और दोस्तों ये पॉकेट के लिए भी सही है। अब दोस्तों मैं आपको जो है अपना बिल जो है दिखा देता हूँ, जिसके लिए आप अभी हो इस वीडियो पे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हो लेफ्ट साइड पे जो बिल है वो मई जून 2018 का है दोस्तों। तब मैं नॉन इन्वर्टर एसी यूज़ कर रहा था, दो महीने का बिल है दोस्तों, और यूनिट कंजम जो है वो 991 है दोस्तों। ये जो बिल है वो गुजराती में है, बट मैंने इंडिकेट कर दिया है आपको यहाँ पर। दोस्तों जो राइट साइड बिल है वो इन्वर्टर एसी का है, वहाँ दोस्तों यूनिट कंजम्पशन है फाइव थर्टी सिक्स, मई जून 19 का बिल है दोस्तों। और जो बिल की अमाउंट भी आप देख सकते हो ऑलमोस्ट दोस्तों 50% का फर्क है यहाँ पे। और दोस्तों ये है मेरा पुराना नॉन इन्वर्टर एसी जिसको मैंने अभी हॉल में लगा दिया है। दोस्तों एक और चीज़ मैं यहाँ ऐड करना चाहूँगा, पावर कंजम्पशन की बात है तो काफ़ी सारे लोगों को मैंने ऐसे यूज़ करते हुए देखा है दोस्तों कि एसी को जो है वो कूलिंग होने के बाद बंद कर देते हैं, फिर से चालू करते हैं, फिर ऑन करते हैं, फिर ऑफ करते हैं, फिर ऑन करते हैं, फिर ऑफ करते हैं। तो भैया इन्वर्टर एसी के केस में ऐसा मत करना, आपका बिल कम होने के जगह आपका बिल बढ़ेगा। अब ऐसा क्यों दोस्तों? क्योंकि जब कूलिंग हो जाती है दोस्तों तब आप एसी को बंद कर देते हो, तब दोस्तों आपका जो कंप्रेसर का स्पीड है वो कम ऑलरेडी आ चुका है और आपने इस एसी को बंद कर दिया। अब फिर से जब आप एसी चालू करोगे, एसी अपनी फुल स्पीड पे चालू होगा, फिर से रूम को दोस्तों ठंडा करेगा और फिर से लो स्पीड पे आएगा। फिर आप उसको अगेन बंद कर दोगे तो वो अपनी फुल स्पीड पे ही चलेगा दोस्तों, वो फिर नॉन इन्वर्टर एसी का केस ही हो गया। तो दोस्तों इन्वर्टर एसी के केस में आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, आपको सेविंग्स नहीं मिलने वाली, तो इस चीज़ का भी आप जरूर से ध्यान रखें। तो ओवरऑल एक बहुत ही अच्छा एसी है दोस्तों एलजी की तरफ से। मैं तो दोस्तों खुश हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं आई है अभी तक मुझे एक साल में, बहुत अच्छे से चल रहा है। और कूलिंग भी दोस्तों काफ़ी अच्छी है, ज़्यादा कूलिंग भी दोस्तों काफ़ी अच्छी नहीं होती है सेहत के लिए, तो उस चीज़ का भी ध्यान रखें आप। और दोस्तों अभी तो गवर्नमेंट ने नॉर्म्स भी निकाल दिए कि जो बाय डिफ़ॉल्ट टेम्परेचर है एसी का वो 24 होके आएगा, आप उसे रिड्यूस कर सकते हो, लेकिन चालू दोस्तों 24 पे ही होगा। तो this is my review guys for this AC. कैसा लगा आपको मुझे आप कमेंट सेक्शन में जाके नीचे बताओ। अगर आपकी कोई क्वेरी हो या तो सजेशन हो, आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाके लिख सकते हो। और दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही में दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस कर लो।